अगर आपको अपनी website पे organic traffic चाहिए और backlinks बनाना है तो SEO off-page optimization बहुत ही important part है आपकी website में आपके optimization strategy में but guys इससे भी important यह है कि off-page में क्या-क्या activity keys आए तो guys 2020 में मैं आपको 10 ऐसे points बताने जा रहा हूँ SEO off-page strategy से related जो आपकी website पे organic traffic भी लाएगा और आपकी website पे backlinks भी create करने में help करेगा तो welcome back to my channel Digital Rahul मेरा नाम Rahul रहा है और आज की इस वीडियो में 10 valuable points आपको बताने जा रहा हूँ 10 ऐसे SEO off-page optimization की activity आपको मैं बताने जा रहा हूँ जिसका use करके आप अपनी website को boost कर सकते हो उसकी organic traffic और आप अपनी website पे generate कर सकते हो maximum to maximum backlinks तो guys इस वीडियो को last तक देखिएगा अगर अभी तक आपनी मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो please एक बार subscribe भी कर दिजेगा और share भी कर दिजेगा तो guys जो पहला points मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है आपको create करना होगा shareable content shareable content क्या होता है आपके mind में ये question आ रहा होगा guys shareable content का मतलब ये होता है कि जो आपका content है वो आपके readers को value provide करना चाहिए अगर आप as a live example अगर हम लेते हैं आप किस तरह के content को share करना पसंद करते हो पहुंसे ऐसे content होते हैं जिनको आप share करते हो internet पे guys आप उस type के content बहुत ही जादे share करते हैं लोग जो एक value create करता है लोगों के लिए तो आपको content ऐसा create करना होगा जो लोगों के लिए value create करें उनकी help करें तो ओ लोग उसको share भी करेंगे like भी करेंगे उसमें अच्छा खासा engagement भी आएगा आपके shareable content में तो इसलिए अब जब भी off page optimization की strategy बनाए तो पहले नंबर पे shareable content जरूर ध्यान में रखे और जो मैं आपको दूसरा points बताने जा रहा हूँ वो है guest post Guys आज की date में guest post बहुत ही जादे trend में है off page optimization के लिए यहां से अच्छा खासा traffic मिलता है guest post के थूँ और आपकी website पे do follow backlinks भी मिलते हैं इसलिए जितने भी SEO export हैं वो guest post जरूर ही रखते हैं अपने off page optimization की activity में इसलिए आपको भी रखना चाहिए off page activity में guest post का strategy जरूर यूज करना चाहिए और जो तीसरा points में आपको बताने जा रहा हूँ ओ है article submission बहुत ही starting से article submission लोग कर रहे हैं और article submission का सबसे अच्छा पार्ट यह है कि आपके website पे अच्छा खासा traffic आता है referral traffic आता है article उस article के तुरू और आपको backlinks मिलते हैं और article एक बहुत ज्यादे trust worthy website होते हैं जहां पे readers content को पढ़ना पसंद करते हैं और वहां से share करना पसंद करते हैं तो इस तरह से आपके content जादे से जादे share होते हैं और जादे से जादे organic traffic आप वहां से generate कर सकते हैं और उसमें आप अपने keywords को भी target कर सकते हैं तो इस तरह से अगर कोई keyword search भी करेगा तो आपका article जो है rank में भी आने के chances होते हैं और आपकी website पे backlinks भी मिलते हैं और जो 4 number का मैं tips आपको बताने जा रहा हूँ तो इन्फो ग्राफिक्स creation and submission आप infographics create करके backlinks create कर सकते हैं आप अपनी website पे traffic generate कर सकते हैं guys infographics अगर create करने की बात मैं करूँ तो आप बहुत ही आसान तरीके से create कर सकते हैं suppose अगर आपने कोई blog post किया है आपका कोई article है कोई submit किया है आपने तो उस content के help लेकर आप infographics create कर सकते हैं और infographics sites पे share कर सकते हैं वहाँ से आपको backlinks मिलेंगे वहाँ से आपको traffic भी मिलेगा और जो five number ticks है वो है social media share social media share में आपको क्या करना होता है कि जैसे भी आपने कोई blog लिखा कोई article लिखा कोई भी content आपने अगर अपनी website के लिए लिखा तो उसको जितने भी social media के जो sites हैं जो channels हैं उस पे आपको share करना होता है उस content को इससी क्या होता है आपकी engagement अच्छी खासी बढ़ती है वहाँ से social media के तुरू traffic आपकी site पे generate होता है और आपकी website का आपकी company का brand awareness भी बढ़ता है और जो six number का tips में आपको बताने जा रहा हो है forum submission forum submission के बारे में आपको पता होगा कि forum की भी website होती है just like question and answer website वहाँ पे लोग किसी particular subject के बारे में लेके conversation start करते हैं और last तक और चीजें चलती रहती हैं तो वहाँ से आपको backlinks create कर सकते हो आप वहाँ से अच्छा खासा traffic भी generate कर सकते हो but forum में एक problem ये है कि आप तुरंत ही आप backlinks नहीं create कर सकते हो वहाँ पे आपको थोड़ा सा participate करना होता है एक दो post भीना backlinks के post करने होते हैं उसके बाद आपको forum के signature में आपको chance मिलता है वहाँ के bio में chance मिलता है जी, blog commenting के थुरू आपको दो प्रकार के backlinks मिलते हैं पहला मिलता है और do follow और दूसरा मिलता है no follow तो ये चीज़ें आपको check करके blog commenting करना होगा blog commenting की sites पे जहाँ पे do follow backlinks मिले do follow backlinks beneficial होते हैं आपकी website के लिए लेकिन ऐसा नहीं कि आपकी website पे सारे जो backlinks है do follow होई होना चाहिए आप अपने keywords को search कीजिए plus blog commenting लिखके google में तो आपको बहुत सारी ऐसी website आ जाएंगी आपकी company से related आपकी business से related google में जहाँ पे blog commenting वो provide करवाते हैं तो वहाँ पे आप blog comment करके आप backlinks गेन करेंगे आपकी website पे traffic आएगा और आपकी brand awareness भी बढ़ेगी वहाँ से और जो 8 number tips में आपको बताने जा रहा हूँ वो है video creation and video submission जैसे जो भी आपका content है आप visual content बनाएए video suit कीजिए 2-3 minute का आप अपने product और services के बारे में और उसके video submission की sites पे जैसे vimeo हो गया youtube हो गया बहुत सारी इसी sites हैं जहाँ पे आप उसको embed कर सकते हैं आप upload कर सकते हैं और वहाँ पे description में अपनी website के link भी छोड़ सकते हैं जहाँ से website पे आपके traffic जाएगा ही जाएगा आपकी website के लिए एक अच्छा खासा backlinks भी मिलेगा आज की date में लोग video देखना जादे पसंद करते हैं content पढ़ने से अगर हम compare करें तो और जो 9 number tips मैं आपको बताने जा रहा हूँ हूँ है image share and image submission का guys image submit करके आप अपनी website के लिए backlinks create कर सकते हैं और organic traffic generate कर सकते हैं उनकी जो authority होती है Google में काफी high होती है उनका DA, PA बहुत ही जादे high होता है तो वहाँ पे आप अपने company के लिए आप अपने business के लिए profile create कर सकते हैं उन sites पे और अपने image को submit कर सकते हैं और वहाँ से share कर सकते हैं वहाँ से अच्छा खासा traffic और अच्छा खासा backlink सा create कर सकते हैं और ये off page activity का बहुत ही अच्छा part भी है और जो 10 number का tips मैं आपको बताने जा रहा हूँ ओ है question and answer आपको google पे question and answers की website को find करना होगा और वहाँ पे आपको अपने product से अपने subject से related questions पूट करने होंगे वहाँ से अगर कोई question पूट किया है तो उसको answer देना होता है इस activity को आप again and again करके आप अपनी website को अच्छा खासा backlinks भी दे सकते हो अच्छे खासे traffic generate कर सकते हो तो guys इन 10 tips को आप 2020 में off page activity में use कर सकते हो और ये बहुत ही useful methods मैंने आपको बताया है आज की इस video में तो hope ये video आपको अच्छी लगी होगी और ये काफी valuable होगी आपके लिए तो guys मेरे channel के एक पार subscribe कर दिजेगा like कर दिजेगा और share कर दिजेगा thank you so much for watching my video